हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में आप top -30 question को देखने वाले हो आपके cdpo और bpsc के लिए। आज के क्लास में एक्सप्लेनेशन नहीं है, देख लीजिएगा इस बात को। लगभग 10 से 12 मिनट में आपको top -30 question देखना है। आइए देखिए पहला सवाल, अभिनव भारत से कौन संबंधित हैं? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, वी डी सावरकर संबंधित हैं। देखिए उन-, 1904 में इन्होंने, वी डी सावरकर ने क्या किया था कि अभिनव भारत नामक संगठन की स्थापना की थी। ध्यान रखेंगे इस बात का। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेरोजगार के लिए, समझिएगा, बेरोजगार के सहायता के लिए दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? आपको पता होना चाहिए कि बेरोजगारों के लिए और किसान के लिए काफ़ी कुछ करने वाले एक सुल्तान थे, जिनका कि नाम क्या है? Firoz Shah Tughlaq. Option number C हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1665 ईस्वी में शिवाजी ने किस मुगल सेनानायक के साथ प्रसिद्ध पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, जय सिंह के साथ किए थे। ध्यान रखिएगा कब? 1665 ईस्वी में किसने? शिवाजी ने। मुगल सेनापति कौन थे, सेनानायक कौन थे? जय सिंह थे, उनके साथ पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए थे। Next question, all India Muslim League की स्थापना किसने की? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, आगा खान ने किया था। ध्यान रखेंगे, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना किसने? आगा खान ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी किसके अनुरोध पर चंपारण आकर तिनकठिया पद्धति को समाप्त किया? देखिए ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा सही जवाब, इनमें से कोई नहीं होगा। क्यों? क्योंकि देखिए राजकुमार शुक्ल के बारे में मैंने आपको पीछे बहुत बार बता चुका, बता दिया है कि रामकुमार शुक्ल ने ही गांधी जी को आमंत्रित किया था चंपारण आने, आ, चंपारण आने के लिए। फ्रेंड्स, पीछे वाले मतलब, अ, जो पहले बहुत सारे वीडियो अपलोड हो चुका है जिसमें कि आपका जो bpsc का जो पहले का प्रीवियस ईयर है वो और काफ़ी PRACTICE SET अपलोड किया जा चुका है। अगर आप bpsc की तैयारी कर रहे हैं, cdpo की तैयारी कर रहे हैं, तो आप प्लेलिस्ट में आकर जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा सही जवाब, 1920 में। और डेट अगर पूछेगा आपसे तो 1 अगस्त को किया गया था। ध्यान रखेंगे कब? 1 अगस्त 1920 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता के पतन के संबंध में प्रचलित तथा मान्य मत है, बताइए सबसे फेमस क्या है? तो देखिए इनमें से ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि आपको पता है कि हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ यह अभी तक फैक्ट पता नहीं चल पाया है, बट कहा जाता है कि बाढ़ के ही वजह से ऐसा हुआ होगा। ध्यान रखेंगे ये इन तीनों ये तीनों जो ऑप्शन अभी आप देख रहे हो यह भी पॉसिबल है, बट बाढ़ सबसे ज़्यादा माना गया है। ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, कोई एक फैक्ट यहाँ पर सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थल को मेसोपोटामिया के लेखों में मगान कहा गया है?
ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, ओमान। ध्यान रखेंगे ओमान। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भाग अथवा संपूर्ण भारत में लागू करने के लिए संसद कोई भी कानून बना सकती है। चाहे तो यहाँ पे वीडियो को आप रोक लीजिएगा, किसकी सहमति से? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, बिना किसी राज्य की सहमति से। अंतर्राष्ट्रीय संधियों के लिए भारत का जो सांसद है, संसद भवन है, संसद है, वो कानून बना सकता है, किसी को पूछने की जरूरत वहां पे नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद की नीति से प्रशासन पर नियंत्रण करती है। यहाँ पे किस होगा कि नहीं, किस नीति से प्रशासन पर वो करती है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा ई सही जवाब, एक से अधिक, ठीक है, यानी कि option number A, B, C और डी आपका चारों सही है। आप यहाँ पे वीडियो को रोककर अच्छे से पढ़ के समझ लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किसान कॉल सेंटर की शुरुआत कब से हुई थी? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, 21 जनवरी 2004 से किसान कॉल सेंटर की शुरुआत हुई थी। किसने किया था? तो वाजपेयी ने किए थे। देखिए किसान कॉल सेंटर जो है यह 22 भाषा में चलता है, मतलब 22 लैंग्वेज यहाँ पर अवेलेबल है। 22 लैंग्वेज में आप बात करेंगे, यहाँ पे बात करने वाले लोग बैठे हुए हैं। इंडिया में टोटल 13 जगह किसान कॉल सेंटर है, जिसमें कि 113 जो कृषि विशेषज्ञ होते हैं वे बैठे हुए रहते हैं। कितना? 113। कितना कॉल सेंटर है? तो 13 है, 22 भाषा में अवेलेबल है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में प्रतिनिधित्व भेजने के प्रश्न पर कौन से राज्य दूसरे तथा तीसरे स्थान पर है? तो देखिए आप यहाँ पे समझ लीजिए, जैसे यहाँ पे आपका उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में 80 सीट है लोकसभा सांसद का, ठीक है, लोकसभा का आपका। उसके बाद बिहार है, बिहार में 40 है, इसका बिल्कुल आधा हो जाएगा। और उसके बाद आप ले लीजिए मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में आपका है 29, महाराष्ट्र में है 48। आपने चारों देख लिया, तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, दूसरे कह रहे हैं क्या, दूसरे और तीसरे पर, तो और ऐसे समझिए दूसरा नंबर पे कौन सा हो जाएगा, महाराष्ट्र है और फिर बिहार है। तो ऑप्शन यहाँ पे कोई मैच किया हुआ सही से नहीं है, ध्यान रखिएगा इस बात का। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है, बिहार में सबसे बारिश कहाँ होती है? किशनगंज हो जाएगा सही जवाब, ऑप्शन नंबर ए, किशनगंज में सबसे ज़्यादा बारिश होता है। और सबसे कम की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, देख लीजिएगा, औरंगाबाद में, कहाँ पर? औरंगाबाद में सबसे कम बारिश होता है, ध्यान रखेंगे, किशनगंज में सबसे ज़्यादा। और बिहार स्पेशल में आपका क्लास, बिहार स्पेशल से यह सवाल आ सकता है कि, कि बिहार की जो औसत वर्षा होती है, वार्षिक वर्षा, वह कितना है? तो यहाँ पे देखिए 112 सीएम होता है, ध्यान रखिए 112 सेंटीमीटर बिहार राज्य की औसत वार्षिक वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का कौन सा स्थान ज्वारीय तरंगों द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए आदर्श स्थिति प्रदान करता है?
ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा आपका सी सही जवाब, कच्छ की खाड़ी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुलार स्थलाकृतियां पाई जाती है कहाँ पर? दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय में, ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। दुलार स्थलाकृतियां कहाँ? दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नदी मैदान के संदर्भ में दोआब का अर्थ है, दोआब का क्या मतलब होता है? फ्रेंड्स जहां भी आपको टाइम चाहिए होगा आप वीडियो को जरूर रोक लिया करिएगा। दो नदियों के बीच का भाग, ऑप्शन नंबर ए होता है, क्या होगा? दो नदियों के बीच के भाग को क्या कहते हैं? दोआब कहते हैं। Next question, Damodar valley corporation क्या है? तो संवैधानिक निकाय हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कच्छ का रण किस लिए प्रसिद्ध है? ज्वारीय मिट्टी के मैदान के लिए, ध्यान रखेंगे, ज्वारीय मिट्टी के मैदान के लिए फेमस है। कौन सा? भारत के कच्छ का रण। यह कहाँ पर है? तो गुजरात में है। और एक चीज़ समझ लीजिए कि जंगली गधा जो होता है, यहाँ पे लिख रहा हूँ देखिएगा, राइटिंग तो वैसे बहुत अच्छा नहीं है, जो ऐसा मत सोचिएगा लिखने में मज़ा आता है, बट लिख दे रहा हूँ। जंगली गधा जो है यह कहाँ पर? भारत के कच्छ के रण में भी मिलता है और ज्वारीय, ज्वारीय मिट्टी के मैदान के लिए भी कच्छ का रण फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में जन्म दर न्यूनतम है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, केरल में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, आप वीडियो को चाहें तो रोक लीजिएगा। यहाँ पे जो आपका नागार्जुन सागर गो, है, गोदावरी नदी, यह गलत है आपका। यह कहाँ पर हो जाएगा? तो यह हो जाएगा आपका कृष्णा नदी पर है। ठीक है, कृष्णा नदी पर। देखिए ये जो ना, नांगल बांध है, बांध है, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा समझ लीजिए कि पंजाब, यहाँ पे शॉर्ट में लिख रहा हूँ, देख लीजिएगा, पंजाब, फिर आपका हो जाएगा हरियाणा, फिर आपका हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, ये तीनों राज्य हो गए। फिर आपका सरदार सरोवर परियोजना जो है यहाँ से आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र और राजस्थान, ये तीनों, ये दोनों राज्य हो गया। हीराकुंड बांध से आपका हो जाएगा कौन सा? उड़ीसा हो जाएगा। ठीक है, और आपका हीराकुंड बांध जो महानदी पर है वो कहाँ, किस, हीराकुंड, माफ़ कीजिएगा, हीराकुंड आपका ये हो जाएगा उड़ीसा पर है। ठीक है, उड़ीसा राज्य को नागार्जुन सागर बांध से आपको आंध्र प्रदेश को, आंध्र प्रदेश को और सरदार सरोवर परियोजना से मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और ये जो नांगल बांध है सतलज नदी, सतलज नदी पर, इससे हो जाए आपका पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश को ये मतलब इनसे फ़ायदा मिलता है, उन्हीं के लिए ये काफ़ी ज़्यादा कहिए कि लाभदायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहे फैलोपियन ट्यूब को काटना और बांधना कहलाता है, क्या कहलाता है?
ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, ट्यूबेक्टॉमी कहलाता है। ठीक है, फैलोपियन ट्यूब को काटना और बांधना क्या कहते हैं? ट्यूबेक्टॉमी। इसका मतलब क्या होता है समझ लीजिए थोड़ा सा। तो महिला का जो नसबंदी होता है उसे ही क्या कहते हैं? फैलोपियन ट्यूब को काट कर हटाना या काट को मतलब काट कर बांध देना कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मकड़ी में श्वसन अंग कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, बुक लंग्स हो जाएगा। मकड़ी में श्वसन अंग कौन सा है? तो बुक लंग्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, देखिए इस वाले सवाल में एक चीज़ आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर आपको इनके बारे में अगर पता हो तो सबसे पहले तो इस ये जो इसका जो अध्ययन होता है उसे क्या कहते हैं? काफ़ी ज़्यादा ये कहिए तो अभिव्यायी होता है, इसे कहा जाता है एरिनियोलॉजी कहते हैं। ठीक है, ठीक है, एरिनियोलॉजी कहा जाता है। उसके बाद आपको एक चीज़ बताना है कि मकड़ी का जो ब्लड होता है, ठीक है, ब्लड वह किस कलर का होता है? अगर आपको जवाब पता हो तो 22 लिखकर आप ऑप्शन में ज़रूर यहाँ पे बताइएगा कि किस कलर का होता है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाला हाइपोविलियन जलीय विलयन है, बताइए कौन सा? सोडियम थायोसल्फेट का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी से भरे गिलास के नीचे से पेपर शीट के पानी छलकाए बिना आसानी से खींचा जा सकता है, यह घटना क्या कहलाती है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जड़त्व कहलाता है। देखिए न्यूटन का जो प्रथम गति नियम था उसे ही जड़त्व का नियम भी कहा जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के वायुमंडल की परतों के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पे आपका सही जवाब, ओजोन परत मध्यमंडल में स्थित है, यह आपका सही नहीं है। बाद बाकी जो यहाँ पे आप तीनों ऑप्शन देख रहे हो यह सही, यह सभी जो है यह क्या है, सही है। तो आपको अगर जवाब पता हो तो आप यह भी बता सकते हैं कि ओजोन परत जो है वो मध्यमंडल में स्थित नहीं है तो कहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, या फिर कितना किलोमीटर के डिस्टेंस में वो है। एटीपी का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट हो जाएगा। एटीपी का को फुल नाम क्या बोलते हैं? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव मस्तिष्क की कौन सी पाली श्रवण से संबंधित है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, शंख पाली। नेक्स्ट क्वेश्चन, गति भेद को समायोजित करने के लिए प्रयुक्त मेमोरी बफर को क्या, क्या कहते हैं? क्या हो जाएगा सही जवाब? Stack pointer, option number C हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने का क्या कारण है?
देखिए इसका रीजन क्या होता है, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको अच्छे से पता होगा, नहीं तो देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी, इस पर गैस अणुओं का जो पलायन वेग है उनके वर्ग माध्य मूल वेग से कम होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। पता है फ्रेंड्स, एक बात बताना चाहूँगा, मेरे एक अच्छे मित्र हैं, दोस्त हैं, उन्होंने कहा कि मैक्सिमम क्वेश्चन में आपका ऑप्शन नंबर ए ही रहता है। तो अब से मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ तो ध्यान रखता हूँ ऑप्शन नंबर ए में ज़्यादा अगर कहीं पे ऑप्शन रहता है तो उसे चेंज खुद से करके खुद से इस तरह से सेट करता हूँ जो ऑप्शन नंबर ए ना रहे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन थे? ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, सही जवाब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ठीक है। पेनिसिलिन के आविष-, का आविष्कार किसने किया था? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। तो फ्रेंड्स अभी आपने top 30 question देखा जो कि आपका cdpo, जो कि जस्ट अभी बहुत जल्द मतलब एक डेढ़ महीने में होने वाला है cdpo, और bpsc जो कि आपका सड़सठवीं bpsc नवंबर में मान लीजिए होगा, अक्टूबर नवंबर में, उसके लिए आपने top 30 question का एक PRACTICE SET देखा। अगर आप bpsc की तैयारी कर रहे हो तो ABC ACADEMY को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ABC ACADEMY आपके लिए हर तरह का मटेरियल लाएगा। जैसे ही cdpo का डेट आएगा और फिर bpsc का डेट आएगा तो उस वक्त से आपके लिए बिहार स्पेशल से क्लास आएगा, काफ़ी अच्छा क्लास रहेगा, जो कि हर एक सवाल उसी तरीके का सेट किया जाएगा जो आपके बिहार में बिहार स्पेशल से आ चुका है या फिर आएगा। अगर आपने बिहार स्पेशल से अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में आकर देख लीजिएगा। लास्ट 20-25 सालों में बिहार से जो भी स-, अ, प्रश्न पूछा गया है उसे एक प्लेलिस्ट में बनाकर वो डाल दिया गया है, आप उसे ज़रूर एक बार देख लीजिएगा ताकि आपको पता चले कि बिहार से किस तरह का सवाल पूछा जाता है। तो ठीक, ठीक है फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बने रहिए ABC ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thanks.